हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आसा है छुटी आच्छी वीत रही होंगी आज हमारे विडियो के इस प्लेटफर्म का तीसरा चलन है और यह चलन इतना लंबा और जटिल है कि मैं ज्यादा बाते न करता हुआ सीजा मुद्दे पर आना चाहूंगा एज हमारी बातचीत यान्ट्रेट के बारे में होगी च्शह लंसामान अंटे हैं हिंदी में दागा जानते हैं यह फाइबर को ट् WEIS्ट करके और स्पिनिंग प्रोसेस से द्वारा तयार किया जाता है और इससे ही आगे फैबरिक बनाने की प्रक्रिया को पूली करते हैं कि जिस दाग वी का काम करते फेड़ बोलते हैं इसका पंधा भिस्तार बेघी कंगर के तुम है दोस्तों ये ना भोले ताकि समय से दूसरा वीडियो टाइम लिया आपके पास पहुचआ है तो चलिए आईए हम इसके बारे विश्तास ही जानते हैं अगर हम यान के बारे में डिटेल में जानना चाहें तो बहुत ज्यादा समय लगेगा क्योंकि इस विशे के बारे में जानकारिया बहुत ज़्यादा है और हम इस प्लेटफॉर्म पसे बेसिक और कॉमन बाते ही करेंगे तो सबसे पहले हम जाने की धागा यान या थ्रेड है क्या फाइबर या रेशा को ट्विस्टिंग और स्पिनिंग प्रोसेस के द्वारा धागे के रूप में बदला जाता है जो सिलाई या बुनाई के कारे में लाया जाता है इस प्रोसेस में धागे के कई अलग अलग प्लाई को जोड़ कर फाइनल रूप दिया जाता है इस आधार पर हमें कई बार पूछा जाता है कि धागा कितने प्लाई का है इसी तरह धागे को उसके twist के आधार पे भी जाना जाता है अगर धागे का twist घड़ी की दिशा में यानि clockwise हो तो उसे S twist बोलते हैं और जिस दागे का twist घड़ी के उल्टी दिसा में हो यानि anti-clockwise हो उसे z twist करते हैं घने क्रिंकल वाले फैब्रिक में हम high twist दागे का प्रयोग करते हैं जिससे क्रिंकल का निर्मान होता है सामाने तछ धागों के नाम और प्रकार कई आधार पर किये जाते हैं पहला प्रियोग में लाए गए content के आधार पर जैसे cotton yarn, woolen yarn, silk yarn, synthetic yarns आधी दूसरा यान को हम उसके number of plies के आधार पर भी जान सकते हैं जैसे single ply yarn, two ply yarn, three ply yarn आधी तीसरा यान को हम उसके twist के आधार पर भी जान सकते हैं जैसे s twist yarn, jet twist yarn, high twist yarn आधी इसे प्रकार चौथे प्रकार में हमर देखें, तो धागे को comd और carded yarn के नाम से भी जाना जाता है carded yarn का strength यानि मजबूती comd yarn से कम होता है, साथ ही इसमें बारीक fiber यानि hairness यानि fiber bubble या रूमे की शिकायत भी जादा होती है finally हम कहें तो comd yarn की गुनवत्ता coded yarn के पिक्षा जादा होती है पाचवा, blended yarn, इस यान को विभिन प्रकार के size, origin, thickness, आधी के fiber को मिला कर बनाया जाता है जैसे poly cotton blend yarn, cotton viscous blend yarn आधी छटा प्रकार होता है novelty yarn, भागे बनाने की प्रक्रिया में यदि कोई special effect को डाला जाए तो उसे novelty yarn बोलते हैं, जैसे आपने देखा होगा कई yarnों में slub होता है slub yarn, यानि yarn with slubs, इस प्रकार के yarn को हम novelty yarn बोलते हैं साथवाँ प्रकार है textured yarn, धागे के structure को rough करके, cut लगा कर या different interval देकर या twisting देकर एक संरचना उभारी जाती है इसे हम textured yarn कहते हैं आठवाँ प्रकार है recycled yarn, रीसाइकल के द्वारा हम plastic आदी जैसे वस्तूओं से रेशा तयार कर उन्हें अन्य फाइवर से blend करके धागा बनाते हैं इस तरह से विज्ञान के द्वारा हमारे परियावरन की सुड़क्षा भी की जा रही है नवाँ प्रकार होता है, yarn को हम उसके count के द्वारा भी जान सकते हैं count actually yarn के एक मानक को तै करती है, measurement of unit है count अपने आप में एक बहुत ही जटल प्रक्रिया है अतर इसके बारे में हम विस्तार से बाते करेंगे अपने अगले शेशन में दस्वाँ प्रकार है organic yarn इस प्रकार का yarn उन नेचरल फाइवर से त्यार किया जाता है जिनमें किसी भी अवस्था या चरन में किसी प्रकार के synthetic या रासायनिक उत्पाद का प्रियोग नहीं किया जाता है साथ ही इसमें किसी प्रकार रासायनिक की ना सकता ही प्रियोग नहीं किया जाता है इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि इस धागे से बना हुआ फैबरिक यानी और गनिक फैबरिक हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा फाइदमंद होता है और इसी वजह से आज कल और गनिक फैबरिक की दिमांड विस्वस्तर पर बहुत ही ज़ादा है तो दोस्तो आज हमने धागे के बहुत सारे प्रकारों की चर्चा की फिर भी अभी बहुत सारा बाकी है और आज के विज्ञान के युग में नित नैने अनुसंधानों के द्वारा नैने प्रकार के धागों का अविश्कार किया जा रहा है दोस्तों अगर आप इस फिल्ड में रुची रखते हैं और इस गार्मेंट इंडर्श्टी के दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक बात जरूर याद रखें कि जब भी आपके सामने कोई धागे करना या प्रकार आए तो कुछ समय कुछ रिसोर्स लगाकर उसके बारे में पूरी जानकारी जुटाएं और अपने अनभव के रूप में सहेजें निश्चें ही दीरे दीरे इकठा हुआ या अनभव आपको बेशक महजूज नहों पर भविस्ट में आपके बहुत काम आएगा तो चलिए दोस्तों आज बहुत सारी बाते हो गई अब शब्दों को विराम देते हैं अगले से सन्वे फिर मिलेंगे काउंट की डिटेल जानकारियों के साथ तब तक के लिए बाबाए